हेलो फ्रेंड्स जैसी किष्णा जैमातरदी जैसरी शाम कैसे हैं दोस्तों आपसे भी आशा करती हूं आपसे भी बहुत अच्छे होंगे तो देखिए दोस्तों आज की वीडियो का टॉपिक है कि महादेव ने आपके भागी में कितना पैसा लिखा है आखिर क्या मिलने वाल भी हमारे साथ क्लियर जरू करें शुरूबात करते हैं वीडियो को जल्दी से शेयर कर दीजिए देखिए स्क्रीन पर आपको तीन मटके दिखाई दे रहे होंगे तीन आपको जिन पर नंबर्स डले हुए फर्स्ट पिल है डबल टू सेकंड डबल फाइव और थर्ड पिल किस तरह से चलने वाला है आपका भाग्य बात कर लेते हैं फर्स्ट नंबर पिल की कि आखिर महदेव ने आपके भाग्य में कितना पैसा लिखा है जिन्होंने डबल टू नंबर चूस किया है देख लेते टेरो काड आपके लिए क्या कह रहे हैं टेरो कार्ड बता रहे हैं दोस्तों कि आप बहुती स्वाभिमानी इंसान हैं बहुती समझदार इंसान हैं आप हमेशा अपने पैसों का जो खर्च हैं बहुती सोच समझ कर तोल मोल कर करते हैं कभी कभी आप इतने उस्व हो जाते हैं कि आपको कहीं पर भी आप दोस्तों के बीच अगर रहते हैं तो बहुत इमानदारी से पैसा खर्च करते हैं कभी भी आप पैसे खर्च करने में वहाँ पर संकोच नहीं करते हैं लेकिन जब घर पर बात आती है तो आप बहुत ही तोलमोल के पैसे खर्च करते हैं इस वज़े से आपको कई बार लोग कंजूज भी कहते हैं लेकिन आपका इस तोल मोलकल खर्च करते हैं तो यह आपकी बहुत अच्छी आदत है इसी के साथ ही आप अपने पैरेंट्स की हमेशा इज़त करते हैं उनका सम्मान करते हैं आप कभी जूट नहीं बोलते हैं सेवा भाव आपके दिल में रहता है और कभी भी आप किसी को तकलीफ में नहीं दे कभी कभी आप मुसीबत में भी फस जाते हैं बहुत से लोग आपका फाइदा भी उठा लेते हैं और आपका नुकसान भी हो जाता है तो थोड़ा सा सोचने समझने की भी अपनी शक्ति को आपको बढ़ाने की जरूती क्योंकि जमाना जो अभी चल रहा है वो बहुत आगे चल रहा है आप सोच भी नहीं सकते हैं कि ऐसे ऐसे लोग इस दुनिया में बैठे हैं जो आपसे कई गुना आगे की सोचते हैं कई कितने ही फ्रोड बैठे हुए हैं तो इन से संभलते हुए आपको दान पूर्ण करना है क्योंकि कहीं आपके दान का कोई व्यक्ति एसा फा परिणाम आपको नहीं मिल रहे हैं, लेकिन सब्र रखे, सब्र का फल आपको बहुत जल्द मिलने वाला है, सावन के महीने का अंत होगा, उससे पहले ही आपको बहुत बड़ी खुश क्ष़बरी मिलने को रहे हैं, महादेओ की इसी क्रपा आप पर बरसने वालि महादेओजी आपकी भक्ती से बहुत ज्यादा प्रसंद हैं वें आपके निश्प्रेम मंन में महादेव के प्रति प्रेम से महादेव बहुत प्रसंद आपको सावनमहिने के अंत्व होने से पहले आपको बहुत बड़ी खुशकबरी के रूप मिले सेकंट पेल की बात करें जिसकिसी ने डबल फाइफ नंबर चूस कराया देख लेते टेरो काड आपके लिए क्या कह रहे हैं टेरो काड कह रहे हैं दोस्तों आपके लिए कि आप बहुत ही अ मां समझदार इंसान हैं लेकिन कभी कभी पता नहीं घुस्से में आपको क्या हो जाता है समझ Not लेकोत समने तक आपको समझ में नहीं आए लेकिन जब आपका हुट शान्त हर तब आपको बहुत जदा अफसोस भी होता है कभी कभी तो ऐसी कंडिशन क्रेट हो जाती कि आप खुद आगे होकर माफी भी मांग लेते हैं कि मेरे मुझसे गुसे में पता नहीं क्या निकल गया आप बहुत दिल के साफ है आपका भगवान पूरी तरह से आपके साथ है आपका जो मन है वो कभी पर रहता है आप मुफड बोलते हैं आप बिल्कुल सामने बोलते हैं अगर किसी के लिए कुछ बुरा भी लग रहा तो आपके उसके मूँ पर बोलते हैं लेकिन यही बाते लोगों को चूबती है आपका सीधा बोलना कहीं न कहीं आपकी इन बातों की वज़े से आप अच्छा है साती महादेव आपकी भकती से बहुत प्रसंट है बहुत जल्द लो आपको इसा खुशखबरी के रूप में कैसा अप सर्प्राइज देने वाले हम थे जो आपकी जन्दगी को पलट या तो आपको आपको जीवन साथी मिलने वाला है या एसा लाइफ पाटर म मिलने वाला है जो आपके करियर को एक नई दिशा देगा आपकी सोच को पॉजिटिव करने में आपकी मदद करेगा या फिर ये खुश खबरी कोई जौब से रिलेटेड हो सकती बहुत जल्द आप इस जिदगी में महादेव की असीम क्रपा आप पर बरसने वाली महादेव जी के जो भी भक्त है उन पर पूरा महादेव जी का अशिरवाद प्राप्त है एक बाद और ध्यान रखेगा जब भी आप पूजा अर्चना करें तो पूरे दिल से करें दिमाग से करें सब कुछ वही पर होना चाहिए दिल भी वही होना चाहिए दिमाग भी वही होना चाहिए ऐसा नहीं है कि आपका दिल कहीं हो रहे हैं आपका दिमाग कहीं हो रहे हैं पूजा अर्चना करें वह लगे ही नहीं तो बिलकुल ध्यान से पूजा अर तो अभी पुराने कर्मों के हिसाब से महनत बहुत लिखिए बहुत जल्दी परिनाम इसके आपको मिलना शुरू हो जाएंगे इसी के साथ एक चीज और ध्यान रखेगा कि जितना जल्दी आप पॉजिटिव खुद को बना लेंगे उतनी जल्दी परिनाम आपको मिलना शु कोशिश करें कभी भी किसी के लिए बुरा नहीं सोचना है सभी के लिए अच्छा सोचते हुआ हमें जीवन में आगे बढ़ने की कोशिश करते रहना है अच्छा करेंगे तो अच्छा होगा थार्ट नमबर पील की बात करें जिसकिसने भी थार्ट नमबर पील चूसकरा है देख लेते हैं आपके लिए टेरोकार्ड बता रहे हैं कि आप एक ऐसे इंसान है जो हमेशा मेहनत करना जाते हैं एक कर्म प्रधान इंसान है और हमेशा अपने कर्मों पर डिपैंड रहते हैं कभी भी आप यह नहीं सोचते हैं कि भाग्य में लिखा होगा तो मिल जाएगा आप सिर्फ कर्मों पर विश्वास करते और यही आपकी जो अदा है इस वज़े से आप अपने जिंदगी में एक दिन वो मुकाम हासिल करने वाले हैं जिसे देख करके लोगों की आँखे चोकनना हो जाएगी लोग चोकनना हो जाएगी आज वही लोग जो आप पर उंगल लियां उठा रहे हैं कल आपके पक्ष में आपको खड़े होते हुए नजर आएंगे तो बिल्कुल टेंचन नाले जो इंसान मेहनत करना जानता है जो मेहनत से घवराता नहीं है सफलता एक दिन उसके कदम जरूर चुमती हैं और बहुत जल्द आपके कदम चुमने वाली ह रखना है उस इश्वर पर जिसे आप बहुत ज़्यादा मानते हैं इश्वर का पूरा पूरा विश्वास रखना इश्वर पर स्रद्धा भाव रखना यह आप बहुत दिल से करते हैं बहुत मानते हैं जिस भी शक्ति को मानते हैं बिल्कुल दिल से मानते हैं कोई दिल में सार आप जरूर देते हैं लेकिन अगर कभी घुसा आ रहा है घुसा बहुत ज्यादा आता आपको जिद्दी भी बहुत ज्यादा है बुरा मत मानिएगा लेकिन गुसे में कभी इतने बत्तमीज हो जाते हैं कि आपको खुद को मालूम नहीं पड़ती है कि आपके मुझे से किसी शब्द दूसरों के प्रती निकल रहे हैं इसलिए थोड़ा सा घुसे पर कंट्रोल करना है जिद पर कंट्रोल करना है और कॉंफिडेंस और इगो को बिलकुल अपने जिन्दगी म ही नहीं है लेकिन यह राह आपके लिए बहुत जल्द सक्सेस आपको दिलवाने वाली है दोस्तों आपने हमेशा अपने जिन्दगी में लोगों के लिए मदद करी है लोगों के बारे में अच्छा सोचा है लेकिन कभी भी आपको मिला है तो वह धोका मिला है विश्वास मिला है इसलिए हमेशा आप अच्छा करते रहें टेंशन मत लीजे जो पुराने कर्म है वो निकल जाएंगे लेकिन अब जो आप करेंगे उसका भविश्य में आपको और आपकी दर पिड़ी दर को मिलेगा तो इसका फल पाने के लिए आपको सबसे पहले अपने आपको पॉ लाइक करें कमेंट सेक्शन में जैमातादी लिए चैनल को सब्सक्राब करें बिल आइकन को प्रेस करें मिलते हैं नेक्स स्टुडियो में अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत दुनिवाद जैमातादी हर हर महां दें झाल झाल झाल